आज की इस वीडियो में एक एहम टॉपिक है एक एहम सवाल है मिया बीवी के तालुक पर दोस्तो मिया बीवी खांदान के रिष्टे की वज़ा भी होते हैं और रिष्टे तूटने की वज़ा भी होते हैं मिया बीवी राजी हो तो खांदान चलते हैं और अगर मिया बीवी लाजी ना हो तो खानदान एक दूसरे के दुश्मन हो जाते हैं आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि शवहर को बीवी के पास कब जाना चाहिए इन्शालला ये वीडियो सुनने वाले के लिए बहुत ही फाइदे मंद साबित होगी तो दोस्तों इनसान दो चीज पारे दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले आप से एक रिक्वेस्ट करते ही अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो फौरन इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को जरूर दबा दीजिएगा मेरे प्या रूह को करार देने के लिए अल्लह तबारक वाताला को याद करे उसका जिक्र करे यकिनन उससे रूह खुश होगी उसके अलावा जिसम भी है अगर जिसम को गर्मी लगती है तो उसके लिए ठंडक है लोग पंखा चलाते हैं एसी चलाते हैं और जिसम को ठंडी लगे तो आग तापते हैं और रजाई लेते हैं और कंबल ओरते हैं इसी तरह जिस्म को भूख भी लगती है और प्यास भी लगती है तो इनसान खाना खाता है पानी पीता है जिसमाने जरूरियात को पूरा करता है जिस तरह से इनसाने जिस्म को भूख प्यास लगती है उसी तरह से इ पर भी जाते हैं और कुछ लोग ऐसे भी हैं जो जिसन की इमान की तरह हिफाज़त करते हैं और किसी गलत काम की तरफ नहीं जाते हैं वो शादी करते हैं और जिन्दगी सुन्नत के मताबिक गुजारते हैं कुछ लोग रूहानियत की तरफ जाए तो बीवी को भूल जाते हैं तब भी बीवी को भूल जाते ही ये बात ठीक नहीं इसलाम जिन्दगी के हर मोड पर रहनुमाई करने वाला दीन है इसलाम बीवी के हुकुक का भी ख्याल रखता है बीवी से ज्यादा दूरी अच्छी नहीं मेरे प्यारे दोस्तों एक अवरत हजरत अमर रदियल्ला अन्हो के खिद्मत में हाजर हुई और अर्ज किया या अमिरुलमुमिन मेरा शोहर दिन के वक्त रोजा रखता है और शाम के वक्त अबादत में गुजार देता है उसे आप कुछ समझाईए हजरत अमर रदियल्ला अन्हो उस अवरत की तकलीफ शिक्वा और शिकायत ना समझ सके कि अवरत क्या कहना चाहती है अवरत को अगर शोहर की शिकायत करनी हो तो उन्हें यही सुलूक अपनाना चाहिए तकलीफ राय में अपनी बात करनी चाहिए सारा कच्चा चिठा नहीं खोलना चाहिए शिकायत ऐसी हो कि शौहर को महसूस भी ना हो सके बहरेहाल दोस्तों हजरत अमर अवरत की बात सुन कर सुछने लगे यह आवरत क्या कहना चाहती है उस वक्त हजरत अमर अवरत के पास हजरत काब रदीध बैठे हुए थे यह औरत शवहर का गिला कर रही है उसका शवहर उसे वक्त नहीं देता यानि रात उसके पास नहीं गुजारता उसकी जिस्मानी जरूरत को पूरा नहीं करता रात इबादात में गुजार देता है और दिन रोजा रख कर गुजार देता है तो आपने उसके शवहर को बुलव अन्हों ने उससे कहा कि आप हर तीन दिन के बाद अपनी बीवी के पास जाया करें बीवी का हग भी है इबादत अपनी जगह पर है बीवी अपनी जगह पर है दोनों चीजों को साथ लेकर चलिए इसी तरह से एक और वाकिया हदीश शरीफ में आता है जिसे बुखारी ताया गया कि तु दिन का रोजा रखता है और रात के वक्त कयाम करता है मैं ने अर्ज किया क्यूंगि अलह के रोजा भी रखो अफ्तारी भी करो यानि कभी छोड़ भी दिया करो और रात को सोया भी करो इसी तरह तमाम जिस्म का तुझ पर हक है तेरी आखों का तुझ पर हक है और तेरी बीवी का तुझ पर हक है देखिए दोस्तो इसलाम बीवी का हक बता रहा है इसलाम आखों का हक बता रहा है इसलाम जिस्म का हक बता रहा है इसलाम ये सब हुकुक बता कर इबादत की तरफ और भी तवज्जे दिला रहा है, कभी रोज़ा रखो, कभी अफ्तारी करो, इसलाम बयान और रावी वाला दीन है, इसलाम बता रहा है, कि खाविन पर बीवी का ये हक है, खाविन उसके पास रात बसर करे, इबन गदामा हमबली रहमतुल्लाही आले फरमाते हैं, जो घर से दूर हैं, और दूसरे वो लोग, जो घर के करीब हैं, उनके लिए क्या हुक में है, जो घर से दूर हैं, जो कमाने के लिए गए हुए हैं, या फोजी में हैं, जो सरहद पर पहरा देते हैं, उन्हें जल्दी छुट्टी नहीं होती, तो उन्हें चाहिए कि वो चार से पांच माह के बाद अपनी बीवी के पास जाया करें कुछ वक्त अपनी बीवी बच्चों के साथ गुजार कर फिर वापस जाना चाहिए उसकी मिसाल हजरत अमर रदियल्लाहु ताला अन्हों के दोर से मिलती है आप रदियल्लाहु ताला अन्हों के दोर में जो लोग घर से दूर थे या सरहद पर थे तो आपने उनके लिए चार माद की चुट्टी रखी थी चुनांचे ये वाक्या मशूर है कि हजरत अमर बिन खताब रदियल्लाहुताला अन्हो फौजियों के बारे में हुक्म यही था उन्होंने फौजियों और सरहदी मुहाफिजों के लिए मकर्रर किया था वो अपनी बीवियों से चार मेहने के लिए दूर रहे जब ये मुद्द पूरी हो जाती तो उन्हें वापस बुला लिया जाता और उनकी जगा दूसरे को भेज दिया जाता जो लोग करीब है उन्हें चाहिए हालत हैज में बीवी के करीब ना जाए कुछ लोगों को ये नहीं मालूम होता है कि हालत हैज में बीबी के करीब जाना ठीक नहीं है दोस्तो मेहने में आवरत के दस दिन हैज के होते हैं उन दिनों में आवरत के ओपर नमाज रोजा माफ है नमाज उन पर कजा नहीं अलबता रोजा कजा है दोस्तो तफसील ये है अगर हैज अपनी पूरी मुद्दत यानी दस दिन में खत्म हो खून बंद होते ही गुस्ली से पहले औरत से हम बिस्तरी कर सकते हैं लेकिन बेहतर यही है कि गुस्ली के बाद हम बिस्तरी की जाए अगर दस दिन से पहले माहवारी खत्म हो गई खून आता रहा हम बिस्तरी दुरुस्त नहीं बलके हैज खत्म होने के बाद जब औरत गुसल कर ले या एक नमाज का वक्त गुजर जाए जिस तरह गुसल करके कपड़े बदल कर नमाज शुरू कर दे उसके बाद हम बिस्तरी दुरुस्त होगी जो लोग घर में होते ही उन्हें ये खयाल करना चाहिए कि उन्हें अवरत का सक्ती नहीं करनी चाहिए उन दिनों के आलावा औरतों के पास जाना चाहिए उनकी भी जिसमानी हाजत होती है उनकी भी जिसमानी जरूरत को नजर अंदाज नहीं करना हर काम का इसलामी वक्त मुकर्र किया गया है हर काम इसी वक्त में करना चाहिए किसी एक चीज का होकर नहीं रहना चाहिए ये इसलाम का मिज़ाज नहीं इसलाम के मिज़ाज को समझने की जरूरत है अल्लह तबारक वाताला से दुआ है कि अल्ला तबारक वाताला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फर्माईएं आमीन सुम्मा आमीन प्यारे दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा और इस वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लिजिएगा मिलते हैं एक फिर नई वीडियो के साथ तब तक आप अपना और अपनों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा अस्सलाम उलीकूम रह्मतुल्ही वबरकातू